मौर्य साम्राज्य और उसकी रणनीतियाँ। राज्य और साम्राज्य की अवधारणा। साम्राज्य राज्यों से बड़े होते थे। सम्राट को अपनी विशाल भूमि की रक्षा के लिए मज़बूत और बड़ी सेनाओं की ज़रूरत होती थी। इस प्रकार इस युग में विभिन्न स्थानों पर यह पाया जाता था कि विभिन्न राज्य एक बड़े साम्राज्य के क्षेत्र में शामिल होते थे। रणनीतियाँ और तंत्र। arthshastra में यह लिखा है कि उत्तर पश्चिम कंबल के लिए और दक्षिणी भाग सोने और अन्य कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। सम्राट लोगों से नियमित आधार पर राजस्व, कर और अन्य नजराने एकत्र करने के लिए कई अधिकारी रखता था। जासूसों और संदेशवाहकों की सहायता से सम्राट अपने साम्राज्य पर शासन किया करता था। शाही परिवार के सदस्यों को साम्राज्य के विभिन्न स्थानों के शासकों के रूप में चुना जाता था, जैसे takshila और उज्जैन। मेगस्थनीज का सम्राट का वर्णन। मेगस्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। इंडिका यानी कि लैटिन इंडिका मेगस्थनीज का मौर्य भारत का वर्णन है। वो वर्णन करता है कि राजा अपने सुंदर महल में बहुत ही शानदार जीवन जीता था। उसके अनुसार चंद्रगुप्त स्वेच्छाचारी शासक था और वो असीमित शक्तियों का स्वामी था। वो अपने जासूसों के माध्यम से अपने साम्राज्य की मुख्य घटनाओं से अपने आप को पूरी तरह से अवगत रखता था। patliputra के बारे में वो कहता है कि नगर में 570 बुर्ज और चौसठ द्वार थे।